बचो पुना पाले की तरह कख्षा 7 में सब्तम में पुना प्रत्य सब्द को लेकरके हम उपस्तित हुए हैं और इससे पहले भी हम लोग प्रत्य के बारे में समझते हैं जे प्रत्या क्या चीज होता है उसका क्या परिवाषा होता है उसी के बारे में हम लोग अभी तक समझ चुके हैं जान चुके हैं तो सबसे पहले हमें ये जानना है जो प्रतिया सब्द जो है इनको हम लोग कैसे परिवासित कर सकते हैं इनका क्या परिवासा होता है तो सबसे पहले हमको परिवासा के बारे में जानना है जो प्रतिय जो है वो सब्दांस है जो किसी सब्द या धातूं के अंत में लग कर उनके अर्थों में परिवर्तन करता है उसी को हम लोग क्या करते हैं प्रतिय कहते हैं ऐसा धातू या सब्द जिसके अंत में प्रतिय जूट करके उनके अर्थों में जो परिवर्तन करते हैं परिवर्तन लाता है उसी को हम लोग प्रतिय सब्द रूप कहते हैं जैसे मान के चलो हम लोग देखते आये हैं जो गम जो पठ जोर कत्वा वरावर गत्वा हो जाता है पठ जोर कत्वा वरावर पठित्वा हो जाता है ठीक उसी तरह से अब हम लोग यह देखेंगे जो कत्वा प्रतिय जो है इसमें क्या-क्या सब्द बच जाता है क्या खत्म हो जाता है क्या नस्ट हो जाता है किसका लूप होता है और क्या सब्द जो है जो बचा हुआ सब्द है जो की सब्द या धातू के साथ में जूट करके उनके अर्थों में परिवर्टन करता है. अब हम लोग प्रतिय के बारे में हम लोग जान देंगे, जो किस प्रतिय में किसका लोग होता है, सिर्फ क्या चीज जूडता है, उसी के बारे महम लोग जान देते हैं, जैसे मान के चलो, कत्वा प्रतिय है, कत्वा प्रतिय से अर्था भावती करके, यानि कत्वा का अर्थ ह होता है करके ठीक है फिर उसी में से हम लोग दिये हुए हैं कत्वा प्रतेयस प्रयोग धातु भवती यानि कत्वा प्रतिया का जो प्रयोग है वह हम धातु या सब्दों के साथ में करते हैं तीसा नमर में आ जाता है कत्वा प्रतेयस को लूप भवती केवलम त्वा धातु अनंतरम प्रयूज्यते करें क्या कत्वा प्रत्याव में यूढालोग होता है और शिर्फ त्वा सब्द जो है धातु के साथ में जूड करके उनके अर्थों में परिवर्टन करता है। उसी तरह से जेसे यथा महम दोग देख लिए गम गम जोर कत्वा पराबर गत्वा इसके बाद लाश्ट नुमर में आ जाता है कुत्रचित इ स्वरस्ये प्रयोग अपिभवति यानि इस श्वर का भी प्रयोग इस प्रतिये में किया जाता है जैसे पठ जोर कत्वा बराबर प्रतिया यानि इस सब्द जो है इस से हर्सिकार होता है इस सब्दों को जोड़ करके हम लोग इस प्रतिया को जानते हैं। प्रतिया के प्रतिया के बारे में तो लिए प्रतिया के रूप में इसका भी हम लोग प्रियोग करते हैं। फरहlee प्रतियस्परयोग उफसर्ग शह भवती परम कत्वा प्रतियस्थ उफसर्ग रहितः भवती करें कि लेप्रतियका प्रयोग है उफसर्ग के साथ मोई होता है ठीक है इसके बाद हम लोग जिसे दिखते हैं उफसर्गीन सहकदापी कत्वा प्रतियस नो प्रयूज जते यानि उफसर्ग के साथ जो है कत्वा प्रतिया का प्रयोग हम लोग नहीं करते हैं लेप्रतियस ये उफसर्ग ही धातु नाम सहक प्रयूज जते यानि लेप्रतिया का जो प्रयोग हम लोग करते हैं वो धात्वो के साथ में प्रियुक्त किया जाता है छात्राह लोट लाकारे मध्यम पुरुशे प्रायह एताम तूटिम कुर्बंती प्रायह क्या होता है इसमें तूटी कर लेता है जैसे लियव प्रत्य है इसमें इसमें जो है लोग और पौ का पुनह क्या हो जाता है लोग हो जाता है लो यह सब्ध जो है, वह धात्य यह सब्द के साथ में आजाता है, जैसे अवस्यक्ता यह अत्र और 6 अब्सर्ग नू सब्सक्रीय वह जेता है, उप्सर्ग में जो है, यह लोका प्रियों pares में लाया और नमसे जिसका जिसका Single होता है वो बज जाता है सिर्फ यह सब्द जो है वह धातू यहाँ प्रतियों के साथ में आकर के लग जाता है जूट जाता है उशी तरह से जEMA triggers kind of gossip का हो फिर आगे वला जो प्रतिय है वह है तुम्हारा तुमुन प्रतिय भी जो है इसका अर्थ होता है के लिए तुमुन प्रतिय का अर्थ होता है के लिए अब तुमुन प्रतियस अर्था भवती के लिए अस प्रतियस प्रियोग अपिधातु भी शह भवती यानि इस प्रतिय का जो प्रियोग होता है वो अधातुों के साथ में किया जाता है। यह था Gm jaffumun , बराबर गनतुम। अत्र-अपिकूत्री कुत्र चित ई प्रियुजते कुत्र चौनौ यह था P tots जोर तुम। अपी कुत्रचित ई प्रियुज़ते कुत्रचित चौनो यथा पथ जोर तुमन पठितुम एते त्रय प्रत्याह पुनह रूपेशु नो प्रियुज़ते अब इसमें जो है प्रत्याह का पुनह प्रियोग में लाए जाता है रूप प्रियुज़ होता है एते प्रत्याह तुमुन प्रत्या का जो पद होता है वह अभ्यपद के साथ में जुड़ा हुआ होता है इसमें क्या होता है एते प्रत्या त्रीशू लिंगेशू त्रीशू बचनेशू समान रूपिन भवन्ति यानि तीनों लिंगों में और तीनों बचनों में इसका जो रूप होता है व लोप हो जाता है शिर्फ इसका तुम बच जाता है और तुम जो है धातू या सब्दों के साथ में जूट कर उनके अर्थों में क्या करता है परिवर्तन कर देता है जैसे मान के चलो हम लोग देते हैं गम जोर तुमून बराबर गम तुम जोर तुमून बराबर गन तुम जै लिख जोर तुमून बरावर नन तुम। इसी प्रकार से हम लोग देखते हैं लिख जोर तुमून बरावर लिखी तुम। इसमें से उ का और किसका नो का लोप हो जाता है और सिर्फ इसमें तुम सब्द जो है वह बच जाता है और बच जाने के बाद क्या होता है तो ये धा अब हम लोग चलते हैं कुछ अफसर्ग के बारे में तो फसर्ग भी जो है इसी प्रकार का दिया हुआ है उफसर्ग सब्द जो है ये प्रतियह के समान ही दिया हुआ है उपसर्ग सब्द का हम लोग जब परिवासा करते हैं तो यही होता है उपसर्ग वह सब्दांस है जो किसी सब्द या धातों के अंत में उपसर्ग वह सब्दांस है जो किसी सब्द या धातों के पहले लगकर उनके अर्थों में क्या करता है परिवर्तन करता है प्रतिय सब्द वह होता है जो क्या करता है पहले लगता है वह लास्ट में लगता है प्रतिय जो है वह लास्ट में लग जाता है लेकिन उफसर्ग जो है वह क्या करता है किसी सब्द या धातु के पहले लगकर उनके अर्थों में परिवर्तन कर देता है उसी को हम लोग क्या कहते हैं उफसर्ग सब्द कहते हैं उसी में मान के चलो जैसे उफसर्ग सब्द जो है वह है अब अब के साथ में अगर हम लोग तरती जोड़ देते हैं तो अब तरती बन जाता है जैसे आ जोर गच्छती वरावर आ गच्छती हो जाता है ठीक है इसके बाद वी जोर चरती वरावर वी चरती वील वी जो है विल जोर विल पो तौसिकार विल पती तो वी सब्द जो है ये उफसर्ग में आ जाते हैं तो कहने का अर्थ वा बच्छों जो प्रतिय और उफसर्ग जो है सब्द के अंत में और पहले लग करके अर्थों में इसका क्या कर देता है परिवर्तन कर देता है तो उसी को हम लोग उफसर्ग या प्रतिय कहते हैं सिर्फ इन दोनों में हम लोग अंतर ये लेते हैं जो उफ कर उनके परिवर्थन कर देता है तो ठीक है बच्चों तो पुना हम लोग प्रत्य और उपसर के वारे में समझ गए और इसको बना भी लेंगे ठीक है फिर हम लोग आगे किलास में जो है उपस्तित होंगे ठैंक यू बच्चों